Hello Everyone, Welcome to the Victory Time आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ कि Descriptive की तैयारी कैसे की जाती है क्योंकि Descriptive के Marks Mains के Cut-Off में Add होते हैं इसलिए ये Exam का एक बहुत ही Important Part होता है सबसे पहले आप लोग को जानना जरूरी है कि Mains के Exam के तुरंत बाद ये Descriptive का Paper चालू हो जाता है 150 Word और ऐसे के लिए 250 Word तो आपको Word Limit का धियान रखना है तो Start करते हैं Formal Letter से सबसे पहले Formal Letter का Formate देखते हैं तो इसमें Starting में आपको Sender का Address लिखना होता है ये Exam में दिया है तो ठीक है वही लिखना है और अगर नहीं दिया है तो आप जो Address चाहें वह लिख सकते हैं इसके लिए मैं आपको Suggest करूंगी कि आप एक Address याद कर लीजिए और वहीं Address की Practice घर पर करिए जब आप Daily Practice करेंगे तो आपको वह Address याद हो जाएगा और एक्जाम में आपका वह Time Save करेगा इसमें आप एक्जाम की Date डालनी होती है Date के बाद उस Authority का Address और Designation आता है जिसको हैं Letter लिख रहे हैं फिर उसके एक Line का Subject लिखना होता है और फिर उसके बाद Greetings जिसमें आप respective Sir, Maim लिखते हों Next Line से Start होता है Letter की Body यह तीन पार्ट्स में Divide होती है Introduction, Details, Conclusion Introduction में हम अपनी Details देते हैं यदि हमको Bank Manager को लिखना है तो हम यह बताएंगे कि हम इस area के रहने वाले हैं और हम आपके bank के regular customer हैं इस तरीके से introduction देना होता है फिर Second Part आता है Details जिसमें हम जो भी हमारी complaint है या जो भी हमारी request है उसको बताते हैं और फिर उसके बाद Conclusion जिसमें हम conclude करते हैं कि हमारी request है और आप फुल्फिल कर दीजिए उसके बाद आता है Thanksgiving एक line में आप Thanks लिखतीजिए और फिर उसके बाद आता है Sender का नाम जिसमें आप अपना नाम लिख सकते हैं यदि question में दिया गया है कोई नाम तो आप वो नाम लिखिए आप आप फुल एटर देखिए जो मैंने टाइप किया है इसे आपको idea मिल जाएगा कि कैसे लिखना होता है सबसे पहले मैंने Sender का address लिखा Max line में date लिखी देट के बाद उस authority का address और designation आता है जिसको हैं letter लिख रहे हैं उसके बाद subject लिखा और फिर उसके बाद greetings और यहां से start होती है letter की body जिसमें starting में मैंने introduction दिया है two-three line का फिर उसके बाद details फिर last में conclude किया है फिर उसके बाद thanksgiving और sender का address I hope अप लोग को अच्छे से समझने आ गया होगा अब आप जागर से जादा practice करना तो आपको format automatically याद हो जाएगा एक चीज जो याद रखनी होती है हमको word limit पर stick रहना होता है plus 5 minus 5 word चलता है जैसे 150 word limit है letter की तो आप 145 से 155 के बीच में लेख सकते हैं लेकिन ध्यान रखिएगा 143 से कम नहीं होना चाहिए और 155 से जादा नहीं होना चाहिए अब आप जाद स्यादा practice करिए Confident रहिए, खुश रहिए, all the best